क्योंकि हमने आवान किया हुआ है कि इस बार बाबा साइब की जैनती समन संग के निमों के रुमसार हम कोसिस करेंगे पूरे भार्क में तो उसके लिए थोड़ा सा ये पंदरा चौदा अप्रेल तक ऐसे ही उसे करते हैं कुछ अपने अपने आइडिया देते रहें जी जैभी नमुबद्दाय सभी साथियों को मैं डॉक्टर राश्कमारी बंसल जबलपूर मदब्रे से इस साल चौदा अप्रेल को हमें बाबा स टॉक्टर कंचलाता मैम प्लीज आप अपने विजार रखिए थैंक यू नमों गुद्धाय जैसिंद्धियों में आप सभी का सौगत में वीड़ा पिपल समर्संग जो है जैसा आप जानते हैं कि सम्विधान की मूल भावना पर यानि हम लोग हम सब एक जगह कर तो होकर जो लोग जो टाकत बनते हैं वी वी ईदभ यानि जारहें इसलिए इस बार की 14 अपरेब दो हजार वाईस ही जो हम बादा साब की जैनती मिनाने जा रही है तो हम ये चाहते हैं कि हम सभी लोग एक जगे एकठा होकर एक ही बैनर के तलिए जैसे अब तक क्या होता था अलग अलग अलिक मोहले में अलग अलग संगठन अलग बैनर और बाबा साहब की जैनती मना रहे हैं बस शोर शराब, खाना पीना और कुछ नहीं लेकिन हमें उनके आदर्शों को अपनाना है, यह बहुत ज़्यादा जरूरी है, यही सच्चे शंधान्जली होगी, कि हम लोग जो हैं एक जगे इकठे होकर बाबा साहब की जैनती मनाएं, जो भी संगठन हैं, उनको अपने साथ मिलाने के लिए बातचीत करें, और सभी लोग जितने भी ल हैं, वो सब इकठे होकर एक ही जगे आपको यह बाबा साहब की जैनती मनाएं, यही उनको सच्ची स्रधान्जली होगी, यही बहुत है, जैसे मिलाने के लिए इस बारे में अपने विचार रखना चाहें तो प्लीज हैंड रेस करिएगा, मैं भी इस बारे में दोलाइने बोलना चाहूंगी, कि जैसा कि मैम ने बोला कि हम सभी को अलग-लग बिगटित हो करके अपने महापुरसों को नहीं याद करना है, हम लोग को एक खटा हो करके एक एक एक्टा का संगतिस देना है, जैसे कि बाबा साब को अगर हम याद कर रहे हैं, चौदा अप्रेल को तो एक खटा होई है, और Be The People भी इसके लिए आपको बार-बार अपील कर रहा है कि हमें ये संगतित होने का समय आ गया है, और जो गलतिया हमने किये, अपने अलग-लग संगतन बना करके, अलग-लग तुकडों में विभाजित हो करके, और अपने आपको कमजोर साबित करके, उ इसके लिए भी आपको संकल्प लेना है, और Be The People भी इस बारे में बात करता है कि आप कोईसी भी महापुर्स की अगर हम जैनती मना रहे हैं, तो इसके लिए आपको इतना पैसा खर्च करने की या बहुत जादा पैसा कलेक्शन करने की जरूरत नहीं है, चंदे का लेन देन राया आपको संगतिथ ओना थाइ, आपको वस यहीं प्रियास करना है, इसी वारे में हम के बारवह कि इसला हुं कि हमारे सम या बारबार का करना है, इस बाड़ करना है. जय भी नबब्र्धदय कि इंक एन्डु थैंक यू तेंक कि शर हैंड रे यह के पिशिंग सार का कर बहुत खुशी हुई मेरे को, कि इस पार हम समठ संग के सायोग से, और मेरे यह कहूंगा, जो सभी दोस्त लोग हैं, कि इस पार हम समठ संग के जो हमने ग्यान अर्चित किया है, उसके माध्यम से हम इस वार हम बिलकुर सही जो बावा साव की मूल भावना थी, मेरे जो मूल निवासी हैं, वो मेरे उसके जसन को जैसा की धोल तांसे बजा करके, हम जो उद्देस से वहीन हो रहे थे अभी तक, और मैं भी जाता था जंतर मंतर और पार्लियमेंट इस्टीट दिल्ली में, तो यहां तमाम दुनिया के लोगों के अलग लग टेंट लगते थे और सेक्टों की संक्या में टेंट और लंगर और पूरी खाई, तो अभी तक हम केवल पूरी और लंगर खा रहे थे, बिचार जो मूल सहली है, मूल उनका हमें आचर को अपने जीवन में फॉलो करना चाहिए, इसी के साथ मैं अपने मानी को ब्राम देता हूं, धन्यवाद, जैवीम, जै समिधान, तैंक यू सर, बहुत बहुत साधे बात, अगला हैंड रेजर संजय लोनिया जी का, संजय लोनिया ज मैडम अभी पीछे विचार रखे गए थे, कि बाबा साब की जैनती कैसे मनाएं, तो उसमें माने वर्जी ने कहा था कि परलेमेंट नहीं जाना है, संसद्वावन नहीं जाना है, तो मेरा विचार है कि महां जाना चाहिए, क्योंकि महां हमारी जो पीड़ी है, नई लगेगा कि हमारा भी कोई मेला लगता है, या हमारे लोग इखटा होते हैं एक जिगे, वहाँ पर सभी लोग आते हैं, जी जी सर, दिल्ली के साहे लोग पालेमेंट इखटे होंगे, सार, एक मेला लगेगा, और को नहीं लगेगा, ठीक, बहुत अच्छा है, सर, बहुत अ दिल्ली का एक जिगे लगेगा, तो हम उसी का परचार करेंगे, सर, अपना खाना लेकर जाना है, बहुत अच्छा रहेगा, सर, ठीक, आपने लोगों के साथ मिलके बात करना है, दिल्ली से कौन कोन है, है कोई, ब्रिज महन जी, काफी लोग है, सर, जुड़े हुए है, तो उन से बात करना फोन पर आप, ठीक है सर, ठीक है सर, नमूब देज जेवीन, जेवन नमूदेज सर, नेक्स्ट हंड्रेज है, रंधीर प्रसाजी का, मैं राजेश कुमर में बोलना हूं, जी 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 बोलिये, मैं राजेश बनारस हूं, यह पार्मसिटिकल कर्प्रा काम है, हलो, जी मैं, इस बार जो हम लोग, इस बार जो हम लोग 14 अपर मना रहे हैं, वो डिक्की का मैं में मेंबर हूं, बनारस कोडिनेटर हूं, उसके ब्यात में इस बार हमें, रास्त्रपती से मिलने का मौका मिल रहा है, जी, जी, अलो, जी सारा बात की आवाज आ रही है, प्लीज बात रखिये हूं, हलो, हलो, रंदीर परसाद को लेले महंदी, उनका, जी, नेक्स्ट हैंड रेजर, अल्दीर परसाद जी, जै भीम, जै संविधान, जै भीम सार, मेरा कहना है, हम लोग बावा साहिब के जो विचार थे, कि हमें संगठित होके रहना है, और हमारे बावा साहिब के जो भावना थे, तो हमको 14 अप्रील को इसी पर मन्थन करना चाहिए, कि हम बावा साहिब जो हमको संगठित होने के लिए कहा था, और हमने संगठन बनाने में अपना सन्य बरबाद कर रहे हैं, तो उस पर सोच विचार करना चाहिए, नहीं कि माला पहना ना चाहिए, भोजबात करने चाहिए, परसाद मातनी चाहिए, और हमारे बावा साहिब कहे थे, कि परहे लिखे लोगों ने ही हम लोग को धोखा दिया, जैसे कि 31 विद्दार्ती को उन्होंने भेजा था बाहर विदे सरकार के खर्च पर, उस सब ने सब धोखा दिया, और आज भी हम अपने समाज में लोगों को देखते हैं, कि बाबा साहिब के समभिदान से नोक्री प्राप्ट करके, मंदिर मस्जिद का चक्कर लगा रहे हैं, उनको कैसे प्राप्ट हुआ ये अधिकार भूल गए हैं, तो हमको कहने का मतलब है कि हमको बाबा साहिब के जन दिवस पर, मात्र इसी बात का ठिंकन और मनन करना चाहिए, कि हम बाबा साहिब के मारगों पर चल रहे हैं, ज़दी नहीं चल रहे हैं, तो कैसे चला जाए, इस पर लोग को गंभीर चर्चा करनी चाहिए, जी, थैंक्यू साहिए, तो अल्टिमेटली बस आखिर में यही बात, सब की यही बिचार है कि हमें बाबा साब का जो भी जर्म दिर्स मना रहे हैं, कि उस सब की तरह मनाना चाहिए, जिसमें पैसो का लें दिन नहीं करना चाहिए, और हमें अपने सहर या जले लेवल पर वस इस अपको एक जगए खटा हो करके, अपनी यूनिटी और ताकत का एक साथ एक खटा हो करके संगटित होने का संदिश देना चाहिए, जैबी, एस पी परियार सर अभी दो हैंड रेज लिके ना कंसेट का भी टाइम हो गया है, प्लीज बताएं आगे क्या करना है, हैंड रेज ले लो, हैंड रेजर जैपी सिंग बाद जी का जैपी सिंग बाद जी प्लीज आप अपनी बात रखिए, भगवांद दासमीना जी आपने भी हैंड रेज किया है, हाँ मेड़ाब जी सर्थ आपनी बात रखिए प्लीज, सभी समझ संग कि सीने साथियों जै समझ संग, जै भी नहों बोट जाएंगे, मैं भगवाल ना समीना डी जैलो कि चाट जाट जी मेरे रेखिए माज़ाब जाट जाटियों में रहने वाले राहिस्तान के दोल बोलता हूं, मुझे समझ संग के बारे में, दो दिन पहले मेरे राहिस्तान स्री जीतेंदर आरिया सर ने बताये होगा, तो मुझे यह जानकर बहुत कुछी हुई, अब मैं भी बाबा साली बिचार जो सकूँगा और अधिक समझ सकूँगा, अपने साथियों के समझाता हुआ, जैविन नहीं बोट जाए। सभी बैनों को जैविनों कुद्धाय के साथ, जैपी सिंग बहुत हिसार से अवान करता हूं, खासकर जो हिसार के साथी बुड़े हैं और हिसार के जो अलग-अलग संखन हैं सभी से, के जो विभिन कारणों से आपस में मतबेद चल रहे हैं, उनको दूर करते हुए विदा पीपल समझ संग के अवान पर बबावा साथ डॉक्टर बियारंबेटकर की जैनती इस साथ कठे होकर मनाएं। हम लोग कापी दिनों से एक ही प्रैस कर रहे हैं, नाखपुर में तो स्पेशली गए साथ साल से, एक सब चोबिस से बाबा साब की जैनती तब से हम लोग एक संग होकर ये जैनती मना रहे हैं। मैं तो एक ही कहूंगा, हमने गए सतर साल में जैनती पे बहुत पैसा खर्चा किया। अगर हम लोगों ने इतना पैसा खर्चा नहीं किया होता, तो आज हमारे मेडिकल कॉलेजेस रहते, आज हमारे बड़ी-बड़ी स्कूले रहती। हमने इस ओर कभी भी ध्यान नहीं दिया। मैं तो एक ही जाओंगा डॉक्टर भावसां अम्वेडकर की जैनती इस वक्त एटलिस हम लोगों ने इखटा होकर ये शपत लेनी चाहिए कि इसके आगे किसी भी कंडिशन में हम धोल ताशे में या बयान बाजा निकाल कर हमारे बावसाब की जैनती नहीं मनाएंगे। सिंबॉलिक जैनती मनाईए, सिर्फ इखटा होईए और विचार विमर्ष करिए। इससे समाज का पैसा बचेगा, आप सभी का पैसा बचेगा, वक्त बचेगा। हमारे उपर लोग उंगलिया दिखाते हैं, देखो इनके लोग किस तरह दारू पिकर नाज गाना करके बावसाब की जैनती मनाते हैं। तो मैं तो एक अप्पिल करना चाहता हूँ इस समर संके वी दो पीपल के माध्यम से कि पूरे देश में इस वक्त बावसाब की जैनती एक सिंबॉलिक जैनती मनाईए। जैसे दो साल पिछले दो साल हम लोगों ने जैनती नहीं मनाई। अगर नागपुर का बजेट अगर हम सोचते हैं, तो अकले नागपुर में कम से कम 10 करोड उप्या हर साल बावसाब पी जैनती पे हम लोग वेस्ट करते हैं। अगर यहीं पैसा हम लोगों ने बचाया, तो बड़ी-बड़ी स्कूले खोल सकते, बड़े-बड़े अस्पताल खोल सकते, मेडिकल कॉलेज भी खोल सकते, यह मेरी मन्शा है, और इस उद्देश को लेकर हम लोगों ने वीदव पीपल के माध्याम से पूरे देश को मैं एपील करना चाहूंगा कि इस वक्त ही जेनती सिंबालिक करिये और जोलता आशा या पैसा कहीं भी खर्चा नहों इसको बड़ेंगा, जैवें, जैबुद्ध, जैवारत, थैंक्यूँ थैंक्यू, सथ जी बोलिये, बोलिये, पुष्जा में कड़ गया था अब बोलिए बोलिए बीच बीच में डिस्टरवेंस आ रहा है अब करें सबी सात्यों से पीचाने असलों अपना माईक अन्मिट ना करें सबी साथियों से अपील है हलो जी सर बोले अनिल कुमार के नाम से जो बोलना चारे बोले जैवीम नहोबुदाए जैवीम नहोबुदाए सर कॉंसेप्ट चालूगे हो जस अभी अभी कर रहे हैं दो मिनेट रुके हैं आप परियासर प्लीस कॉंसेट के लिए एड़ोकेट रामचंदर जी है क्या एड़ोकेट रामचंदर जी यह सर यह सर राजेश राजेश कुमार सर आपका ना नेट की इस्व ऐसाएद बात पुरी होनी पारी दिस्टरबेंस काफी हो रही है आप कुछ कहना चाह रहे हैं उसमें चैट बॉक्स में डालने एक बार जी सर एडूकर रामचंद्र से राएं यह सर बहुत शुक्रिया सभी को मेरा नमा बुद्धाय जैवीम बहुत बहुत शुक्रिया मैं रामचंद्र वेसिकली मैं उन्हाओ जिले से जाजनपुर गाओं ब्लाक बीगापुर में पड़ता है वहां से बिलांग करता हूं और एरफोस में वीच साल सर्विस करने के बाद अभी ब्रोद्रा में सटेट हूं आज लीगल प्रैक्टिस्टर राज एडूकेट ब्रोद्रा प्रैक्स करो सब्सक्राइब कि समर्संग हमें बनाने क्यों जरूत पड़ी जैसा कि अभी हाला जो हमारे देश में है कि इतने वर्स हो गए हमें आजादी के आजादी मिले वे लेकिन आज जो हालात है अब आसे इच्छा गिस्तर किता जा रहा है तरह अने अनेक तरीके के सोशार अनेक सब्सक्राइब करिया नहीं है कि प्राइविटाइजेशन हो रहा है कई सारी समस्याओं से देश जूज रहा है इसकी तरफ कोई भी कि सरकार की मुहिम नहीं है कि और हम यह पताना चाहेंगे बिंग लीगल फ्रेटरिटी जो शोशण होरा देश में एक लीगल रिपोर्ट है सिर्फ हम देश में बात करेंगा रेप की टैन पस रेप की हांडेट परसन जो रेप सोते उसमें टैन परसन मुश्कित से अफाई अब्दज होती है और उसमें से त सब्सक्राइब को बिना एड्रेस के रह जाती है तो हालात इतने बत्तर है इसकी वैसे जब की बारतिय सम्विदान बनाया गया संता स्वतनता न्याय पर अधारित कि सबको बराबर हग मिले सबको न्याय मिले लेकिन ऐसा नहीं है तो हमारे महापूरुसों ने जो मुका दिया हम प्रेटि रिस्पेट के बाती गर्मा के बाद की वह नहीं है कि यह कैसे मिलेगा इसके लिए जैसा कि हमारे महापूरुसां ने इकाल को दिया कि अंद्रकार से अंधेरे से प्रकास में कैसे जाएंगे और कैसे आगे हम समस्याओं से निकल पाएंगे एक उधार्ण तोरब बदना चाहूंगा एक बार अंधेरे ने एक बहुत बड़ा प्लासपर था बुद्दिमान विलासबूस के पास गया और उसको सिकायत की अदेरे ने एक के पास ज करता हूं कोषिज करता हूँ और सुछरा हो जाता है मिरे खुल जाती है इस पर जो तक घ्डुफारते उसने पुछा प्रकासी देखा अंदुकार क्या होता हम को मालूम ही नहीं मैं इस डिफेर्श को इसले कहना चाहता हूं कि हमारे महापुर्शों ने वाबासहाब ने पूर्शों ने। विज्डम के उपर विवेक उपर ततागत बुद्ध ने करणा और मैत्री जो उन्होंने सिधा का अज्ञानता इग्नॉरेंस हमें इग्नॉरेंस है और हमारे इग्नॉरेंस के निकाले के लिए समर्संग में जो जानकार दी जा रही है मैंने भी कभी सोचा नहीं कि समर्संग की इतने सारी जानकारियां मैंने भी काफी सारी किताबें पड़ी हैं में में आसी से जानकारियां जो अमारे कर्मट भाईयों से जानने को मिलती हैं मैंने सोचा ही नहीं था मैं भी पिछले अगस्त 2021 से जुड़ा हूं और हर रोज लगबग कुश्च करता हूं करने की यहां में बाबा साब ने जो मेहनत की जो हमें बिचारधारा दिये उस पर हम चाहते हैं कि हम सब लोग रोज जोड़के और इस पर अगर अमल करेंगे तो हम यकिने काम्याब होंगे हम सिर्फ इतना ही एक रेफरेंस देना चाहेंगे कि बाबा साब जब आज से सौच साथ से पहले जब उन्होंने ब्रोद्रा आये थे पढ़ाई करके इंगलेंट से और इतने हाइली एजुकेटेट और डिफेंस पोस्ट पे उनको महाराजा गयाकवार साब ने दिया था जैसा कि उनका अग्रिमेंट था कि आपको पढ़ने के बाद या नवक्री करनी पढ़ेगी उनको कमरा नहीं के लिए उनको कितने हालात खराब थे जब उनको समय आज से सौ साल पहले मैं सब यह कहना चाहता हूं कि उनकी टेबल कुर्शी वह जगया रिजर्ब कर दी गई है तो मैं यह कहना चाहता हूं कि वह वह ऐसे सक्से जिन्हों ने ऐसा काम किया इतने संगर्स के बावजूद जो चीजे इतना पढ़ाय करने के बाद सारी समस्याओं का निदान किताबों के मादम से लिखते रहे से आप बाहर लड़ पाएंगे लोगों से और उनको बता पाएंगे कि समर्संग कैसे काम बेगे आपको अब बहुत सारी बुक्स हैं जो पढ़ेंगे जैसे बावसामने लिखा है बुद्धान डम्मा बहुत सारी जानकरिया दी है उसको पढ़के आप लोगों की समस्याओ को कानिदान दे पाएंगे और लड़ पाएंगे जो बाहर के समझ चाहे हैं अंद में हम सिर्फ इतने कहने चाहेंगे कि हम समर्संग में नीती और नियत की बहुत ही सब्सक्राइब सब्सक्राइब करते हैं समर्संग में अलग क्या है नीती और नियत की है यहां पर सही नीती क साथ इमांदारी के साथ नियत के साथ काम कर रहें और सब लोग मिल करके आओ हम सब लोग हमारे मापुर्शों की बिचा अधारा को लेकर समाज में जाएं और जन जन को जागरित करें और समर्शंग की बहुत बिसेश्ता हैं जो जो कहता है कि यहां पर को चंदा या सोचनी लिया जाता यहां कोई चोड़ा बड़ा नहीं है कोई माएक और माला मंच नहीं है कहने के मतलब है यहां पर बहुत आसान तरीके से ब्हुत आदमिहाराद मीं और उस पर अमल कर सके और आप साव गर STR आप बुक्स का जो हमारे बुक्स हैं उसको ध्यान करें इसमें बाबा साब में जो बुक लिखी है बुद्दायन धम्मा बहुत अच्छी किताब है उसको एक ही बार नहीं आप बार बार पड़े उससे बहुत सारी जानकारियां बहुत सारा विज़्डम विवेग ग्यान आप संबने मौका दिया बहुत बश्युक्रिया और इसे के साथ मैं अपना समाफ करता हूं नमाब जाय जाय जाए जाय साथ है बहुत बहुत साथ है वीडियो अच्छी लगी चूट है यह सभी copyright free हैं आप अपने facebook पे अपने page पे अपने tutor पे या अपने handle पे या link को कहीं भी share कर सकते हैं कहीं भी चला सकते हैं आप YouTube पे चला सकते हैं अपने नाम से चला सकते हैं इसके लिए इजाजत लेने की या permission लेने की बिलकुल भी जरूरत नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सबका है हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सों का है उन्ही की बात को सरलभासा में बताते हैं हमारा से वितना राइट है इस पे कि हम इसको लोड कर देते हैं बाकी सारी ये पूजी आपकी है धन्यवाद गच्छामी संगं सरेन गच्छामी संगं सरनं गच्छामी तूथियं पी बुद्धं सेनं गच्छामी दूतियं पी घुतंग सरनं गच्छामी, दूतियं पी धंधंग सरनं गच्छामी, दूतियं पी तंगं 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 सरनं पी सन्यम सर्णं कच्छामी तरतियं पी बुद्धं सर्णं कच्छामी पी सन्यम सर्णं कच्छामी तरतियं पी सन्यम सर्णं कच्छामी